बहुत बड़े मक्रे पे गुज़र रही है जिसका नाम COVID-19 है और आपको बता है कि पाकिस्तान को बावजूत कोशिश के COVID-19 की बहुत जबा वैक्सिन नहीं देंगे लेकिन पाकिस्तान ने अभी तर अपने तोर पर कोई और न भुख नहीं दिया है इस वीडियो को आप एक म आपने वीडियो के साथ मैं अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है एफ लिजी सब्सक्राइब कर लिजे और हमारे बैल आइकन दबा दे जे संसी वीडियो को लाइक कर साथ 카메ा करी तैस फैमिली के इंडियन रुपीज टू फिफ्टी में और स्टाजानिका जो वहां पर लगाई जारी एक शक्स को रुके पाकिस्तान में जो कीमत है एक और वैक्सीन की उसके टैल्ट ये वैक्सीन आ रही है इसको अपने आंगल से देख रहे हैं पाकिस्तान ना तो ये किसी की insult है ना ये किसी की कोई के लिए कोई बुरी बात है इंसानियत बचाना पुरी दुनिया में सबका गाम है तो जो पाकस्तान की ड्रेग एरेगुलरिटी अथॉरिटी है उसने औरेडी जो ऑक्सवोर्ड की जो है वो अस्टाजैनेका कोवर्ड वैक्सीन है वो अमर्जन्सी के लिए औरड़ी अप्रूव कर दिये जन्वरी से लेकिन पाकस्तान के पास इतना सरमाया नहीं है कि वो ये वैक्सीनेशन खरीद सके जो कोवेक्स के जरीए जो वैक्सीनेशन वो आएगी ठीक है जी वो हम लेंगे और इंडिया औरड़ी एक 65 कंट्री में तकरीबन जो डिफर्ण काटेगरी में ये वैक्सीनेशन दे चुका है कहीं पर ग्रांट में दे चुके हैं कहीं में फ्री अफ कास दे चुके हैं कहीं पर वो कमर्शल सेल्स के लिए बे चुके हैं वो जान को की हफाज़त के लिए है और अगर मुझे चाहिए, किसी इंसान को चाहिए तो वो क्यों नहीं मिलनी चाहिए, वो कहीं से भी आ रही हो तो इसमें कोई इंसर्ट पली बात नहीं है इंडियन्स इसमें बड़ा सुप्रेरिटी कॉंप्लैक्स शो कर रहे है मैंने काफी इंडियन मीडिया को देखा है और मुझे भी एक दो चैनल से आई कॉल इसके लिए तो ये चलता रहता है, ये होता है और मैं समझता हूँ, बड़ी अच्छी बात है मैंने पहले भी इसके लिए ये कहा था कि इंडिया की जो medical community है वो धात की मुस्طहक है देखें इस वकद तकरीबन ये का जा रहा है कि इंडिया के जो foreign officer है वो कह रहा है कि तकरीबन पौने 6 लाक doses से ज्यादा जो है, वो वैक्सिन जो है वो अपौने 6 लाक नहीं इस से ज्यादा 6 लाक doses उपने 6 लाक जो डोजिस हैं वो सप्लाइ हो चुकी है और जिसमें तकरीबन उन्होंने तकरीबन 1,63,000,00 लाक जो जो डोजिस हैं वो सिर्फ कोवेक्स में बेजी हैं मैंने घल्द काई वीवर्ज मैंने कहा था पांसो उनासी लाख डोजिस सरी को को मिसंडर्स्टैंडिंग हो गया तो कोवेक्स के ताइट भी रोने काफी जो वैक्सीन बेजी हैं बलकि यूएंस के जो पर्मिनेंट वो जो है पीसकीपिंग के लोग उनको भी रोने वह वैक्सीन बेजी हुई है अब इंडिया ने लिए वैक्सीन बनाई उसको पूरी दुनिया में ट्रांसफर कर रहे हैं और आपको पता है कि जो कोवेक्स है अब इंडिया ने कर पांच और पांच करोड के करीब बनती है वो कवर करेंगा कोविक्स कवर करेगा इसमें तो लेकिन वो थोड़ा सा टाइम लगेगा इंडिया के अंदर खुद जारी बात है बहुत बड़े पर मानें पर ये वैक्सिनेशन दी जाई है और मेरे सुनने में तो ये आ रहा है कि इंडिया तकरीबन जो बीस लाक डोजी जो है वो एक सिंग इंसल्ट नहीं है किसी की कि हमें अगर वैक्सिनेशन भारत से आएगी तो हमें हमारी इंसल्ट हो जाएगी मैं समझता ये हूँ कि भारत से तो बहुत जादा वैक्सिनेशन पहले ही पाकस्तान आ रही है भारत तो औरेड़ी ट्रांसपोर्ट कर रहा है वैक्सिनेशन हमें क लेक्सीन हैं फ Dans 2017 साफ काटने की वैक्सीन हो य penalty उसंच है आम इसर हमए यह इंद्या क्यों हमें यह विक सीथी नेैं और हमें आ पेख्जीन का tenure आने करई से सतQUE अब यह में बना कृच्छ On LCP this is a इंग्लेंड से ले सकते हैं और यूर्पीन यूजिन से ले सकते हैं तो इंडिया से क्यों नहीं ले सकते हैं असल चीज तो जान बचाना है जान किसी की भी हो मुसल्मान की हो इंदू की इसाई की ज्यू की सब बराबर जाने हैं तो यह चीज हमें थोड़ी सी इस चीज को वा से बहुत दफा वसकीना लेना फिर उसको काबल हो जाना कि उसको डनिया के बाकी साथ कंपीट करके इंट्रिणेशनलि बढ़ी चीज़ कर देना मैं समझता हूँ क्युंग यह रिजितन फार उसको इस्पेक्ट करना चाहिए हिंडिया आपको पता है कि औरड़ी 60% जो वैक्सिन अग्लोबली वो तो इंडिया बना रहा है so this is something very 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 strong and very positive पाकिस्तान ने औरड़ी चाइनीज मेड जो साइनोफार्म को एप्रूव किया हूँ था फिर हमने वो रुशियन स्पुतनिक को एप्रूव किया फिर हमने आक्सवर्ड की जो अस्ट्राजैनेक है उसको एप्रूव किया फिर वो जो फाइजर है उसको एप्रूव किया so मैं समझता हूँ कि जैसे हैं पाकिस्तान में आज जो ने दोबारा स्कूल बंद कर दी है हमारे जहां में हम इसलामबाद में रहते हैं यहां भी युनिवस्टियां कॉलेज बंद हो गया तो जब तक यह लॉंग टर्म हम वैक्सिनेशन नहीं लेंगे हम किस तरह जो है वो स्कूलों में जा सकेंगे चाइना ने जो पाकिस्तान को सिरफ एक मिलियन वैक्सिन दी है और वो तो हमारे हेल्थ बरकर को लग जाएगी यहां यहां फिंक वो हमारी आर्ण फोर्सेस को लगा रहे हैं यहां कुछ इम्पोर्टेंट ऐसे जो फरंट लाइन वर्कर्स हैं उनको वैक्सिन लग रही हैं जो कजारी बात एक important जुबहों भी लोग हैं उनको लग रही है, not सियासी तोरब important नहीं, जो basically front line workers, जो है उनके लिए हैं, वो vaccines, so मेरे नजदीक तो इसकी बड़ी appreciation होनी चाहिए इसको politics में हम कहते हैं soft power, so this is India's soft power, which is coming in Pakistan, जिस तरह इंडिया का जो है, वो polywood के गाने हो, जो कि हम बड़े routine में सुनते हैं, मतलब पाकिसान का वो बुड़ा हो, कोई जवान हो, वो सुनते हैं, इसी तरह इंडिया के बहुत सारे लोग पाकिसानी गाने सुनते हैं, लुसरत फदली खान को सुनते हैं, राहत फदली खान को, और बहुत सारे लुस्वयां वहां से लट्टा को सुनते हैं आज कल की फिल्में देखते हैं तो दिस इस सम्धिंग वेरी इंकरेजिंग फॉर दी इंडिया से आती है तो दोस्तों आपने सुना कमर चीमा के मुह से भारत बहुत जल्दी पाकिस्तान को वैक्सीन देने वाला है आपको बता दें कि ये वैक्सीन भारत डारेक्टली नहीं देने वाला है ये वैक्सीन भाकिस्तान को मिलेगी गावी के थ्रू गावी एक संगटन है जो गरीब देशों को वैक्सीन पहुचाने का काम करता है आपको बताते हैं भारत के परोसी देश जैसे कि अफगानिस्थान, स्री लंका, नेपाल, मांगला देश, मायानमार, मालडीप और कौन से हैं आप भी समझ सकते हो जैसे कि आस पास जो भी बचे हैं वो सभी देश भूटान भी है और मालडीप के अलावा सेसेल्स भी बहुत उसे भी पहुचाई गई और बहुत सारे देश लगभग असी देशों तक भारत की वैक्सीन पहुच चुकी है और ये भारत के लिए बहुत बड़ी बात है दोस्तों आपको बता दें पाकिस्तान के अमरान खान का इटिज़ जो इतना जाता है कि उसने भारत से वैक्सीन म स्प्रेयसर्डी क्या बोल सकते हैं आप मतलब इससले मां घ्रमन नहीं करना चाहिए कि हम पाकिस्तान को वैक्सीन दे रहें सालों तुम लोग बम बनाते हैं, हम तुमें वैक्सीन देते हैं हाला कि ये बात होनी भी चाहिए, ऐसी बात नहीं है इनको थोड़ा सरमशार करना जरूरी भी है लेकिन एक बात भी जरूरी है कि हम ये वैक्सीन किसी मतलब क्या बोने हैं, आप समझ सकते हो किसी दया के भाव से दे रहें इस तरीके की बात कर रहें तो जरूरी भी है, ठीक है चली गई पाकिसान को, आपको क्या लगता है कॉमेंट बॉक्स में जरूर लखें आपको ये वीडियो कैसे लगा, कॉमेंट बॉक्स में जरूर लखें दोस्तों आपको बताते है भारत में अब कोरोना फिर से फैलना सुरू होगा है क्योंकि आपको पता है भारत की आवाद इतनी ज़दी वेक्सिनाइजेशन हम पूरे भारत में करना ही सकते अभी अभी निउस आये है की नाकपर में साथ दिन का कर्फ्यू लग गया आपको बताते हैं भारत में महरास्ट एक ऐसा स्टेट है जहां पर भारत के 70% कोविट केसिस हैं और उसके बाद केरल है बागी भारत में केसिस नहीं है तो महरास्ट और केरला बहुत जादा कोविट पॉजिटिव केस यहीं से हैं और बागी भारत में नहीं है तो उमीद करत हैं आप लोग भी मास्क पहन रहे होंगे कोवेट रूल्स का फॉलो कर रहे होंगे जिससे की